पापा पापा सुई आप लगा दीजिये एक संस्मरण दर्द के बिना जिन्दगी का कोई अस्तित तो नहीं है दर्द के बिना जिन्दगी होती भी नहीं है दर्द है तभी तो जिन्दगी का एहसास है दर्द है तभी तो जिन्दगी महसूस होती पास है अब दर्द किसका है, कैसा है और किसने दिया है, यह सब अलग अलग लोगों के जिन्दगी में अलग अलग तरीके से प्रकट होता है, मेरी जिन्दगी का दर्द मुझे मेरी बीमारियों से मेला था, हलका फुलका तो उस वक्त के बारे में आज भी याद है मुझे, बाकी तो मम्मी पापा या फिर और लोगों से सुनकर ही, बच्पन की उन रिदय विदारक बातों को जानता और समस्ता हूँ, सब बताते हैं कि मैं बच्पन में बहुत ही कमजोर था, पेट मेरा अंदर दबा हुआ था, सीने की सारी हड्डियां बाहर उभड़ी हुई थी, कोई उपर से देखकर ही मेरे सीने में कितनी हड्डियां है, गिन कर बता सकता था, पापा बताते हैं कि जब जब गर्मी की छुटियों में हम सब गाउं, पूरब पट्टी, आजम गड़ घूमने जाते थे, तो हर कोई उनसे कहने लगता था, हरे, कहां घूम रहे हैं कैश्किर साब, बिटवा को मरवाना है क्या, जल्दी से से वापस शहर लेकर जाईए, वरना कौन जाने कि यहां उसकी जिन्दगी बचे भी की नहीं बचे, कभी कभी तो ऐसा भी वाक्या हुआ, जब कुछ लोगों ने यह भी कहा, जो भी कपड़ा उपड़ा टिंकू के लिए खरीदे हैं, सब इसको पहना डालिये, अब इसका आर्थ तो समझाने की किसी को जरूरत भी नहीं है, मगर इतना तो है ही कि इससे ज्यादा कोई दर्द देने वाली बात, और वह भी एक माबाप के लिए, इस दुनिया में कोई और नहीं हो सकती है, कि ये दुनिया के लोग उन्हें ये एहसास दिलाने लगे, कि उनका बच्चा अब ज्यादा दिन का महवान नहीं है, मेरे वर्तमान को देखकर मेरे बीदे हुए कल का अंदाजा लगाना बहुत ही मुश्किल है, अब तो कभी कभी अगर बलड चेक करवाने की नौबद भी आती है, तो पैथा लॉजिस्ट को मेरी नस ढूणने में ही मुसीबत आ जाती है, बहुत बार किसी को देखकर उसके भविश्य का अनुमान लग जाता है, लेकिन किसी का वर्तमान देखकर उसका बीता हुआ कल कैसा था, ये अक्सर पता लगाना मुश्किल हो जाता है, अच्छा था, कि मेरे जैसे बीमार बच्चे की काया का निवास अस्थान, भले ही एक किराय के घर में था, मगर वो घर किसी डॉक्टर का था, हर फजीहत करने वाली चीज, कभी कभी फुर्सत के शन भी जिन्दगी में देती ही है, तो डॉक्टर का होना तो मेरे लिए, मेरे स्वास्थ के लिए अच्छा ही था, आदमी को ठीक करने के लिए डॉक्टर दबाई देता है, और जल्दी ठीक करने के लिए सुई, कि इंजेक्शन को हम लोग गाओं में सुई कहते हैं, किसी बच्चे को आज भी जब डराना होता है, तो हम कहते हैं कि ठीक से रहो वरना डाक्टर के पास ले जाका सुई लगवा देंगे, और सुई का नाम सुनकर कोई भी बच्चा हो, तुरंट लाइन पर आ जाता है, मुझे सुई से बहुत डर लगता था, शायद सारे बच्चों को लगता है, मगर मुझे सुई से आज भी बहुत डर लगता है, कोशिश यही करता हूँ, हमेशा, कि कुछ भी हो, सुई भर बसना लगे, सुई से ज्यादा डर लगने का कारण भी शायद यही रहा, कि बच्चपन में ज्यादा बीमार रहता था, और जिसके कारण मुझे सुई यहां ज्यादा लगाई जाती थी, डाक्टर भी बहुत बड़े वाले डाक्टर नहीं थे, और छोटे डाक्टरों का भरोसा दवाईयों से ज्यादा सुई यही पर होता है, एक वक्त ऐसा भी था, जब मेरा हिप सुई यहीं के छेट से पट गया था, वो द्रिश्य आज भी मेरी आँखों के सामने घूमता है, जब मैं उस दिन सुबह सुबह अपने कमरे के बाहर, पापा पापा बोलकर चिला रहा था, दिन का उजाला हो चुका था, कोई साथ साड़े साथ बजे होंगे, डॉक्टर एक शिशी में भरी दवाई को इंजेक्शन में खीच रहा था, जिसे देखकर मेरा दर्द सुई लगने के पहले ही बढ़ा जा रहा था, जब फिर अपनी दोनों उंगलियों के सहारे जटके देदे कर दवा को इंजेक्शन के अंदर सेटल कर रहा था, और मेरा दिल उसे देख देखकर विफल हो रहा था, जब उसने हवा में हाथों को ऊपर करके इंजेक्शन को नीचे से थोड़ा सा प्रिस किया, और सुई की नोक से दवाई की कुछ बूंदे बाहर आई, तब मेरी आँखों से आशों की बूदे जरजरा कर भने लगी, मानों की कोई बाद आज अचानक तूट गया हो, अब जब डॉक्टर मुझे सुई लगाने के लिए रेडी हो गया था, तो मैं चिलाते हुए पापा की कमीज पकड़ कर बार बार उनके पीछे छुप जाने की असफल कोशिश में लगा हुआ था, और जब वो डॉक्टर मेरी तरफ आगे बढ़कर आने लगा, तो चिलाते हुए मैं बस एक ही बात कहे जा रहा था, पापा, पापा, सुई आप लगा दीजिए, सुई आप लगा दीजिए, शायद पापा अगर इंजेक्शन लगाते, तो मेरा दर्द थोड़ा कम हो जाता, वो कहते हैं न, कि बीमारी में या फिर मरते वक्त, हर कोई अपनों के पास, अपनों के साथ, या फिर उनकी गोद में सिर रखकर ठीक होना या मरना चाहता है, अपनों के साथ दर्द जो थोड़ा कम हो जाता है, उसी दर्द की तलाश, जब जब मैंने जिन्दगी में की, हर जगह जो याद आएं, वो मेरे पापा थे, वो मेरे पापा थे, जब अपन pistaर्दいた भापाँ को तल जब को जिस वो जए लोग्यों के साथ स голос, जब मैंने साथ, इजने साथ, बड़ फ्राद रता है, वो मेरा में बशह दूThe जगब का लोगएलने, झाल झाल